दोस्तों जैसे जैसे हमारा computer पुराना होने लगता है वैसे वैसे ये काफ़ी स्लो चलने लगता है दोस्तों। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कि आप अपने slow computer को fast kaise करेंगे, ठीक है। मैं जो तरीका बताऊंगा, यदि आप उन तरीकों को अप्लाई करते हैं अपने computer में तो आपका जो computer है दोस्तों वो काफ़ी तेज़ हो जाएगा, ठीक है। तो पहला तरीका ये है दोस्तों कि आपको यहाँ पे सर्च बार में क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको टाइप करना है S T A R T start up लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऊपर में आ जाएगा स्टार्टअप ऐप, तो इसमें आपको कर देना है क्लिक। उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारा खुल के सामने आ जाएगा, देखिए। तो यहाँ पे जो भी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन कर रहा है वो सारा यहाँ पे शो कर रहा है। तो आप यहाँ पे देखिए कि कौन सा बेकार का यहाँ पे एप्लीकेशन है और वह बैकग्राउंड में रन कर रहा है, उसको आपको करना क्या है दोस्तों, बंद कर देना, ऑफ कर देना। जैसे ये बेकार है, व्हाट्सअप को बंद कर देते हैं। ये सारा जो है बैकग्राउंड में हमेशा आपका रन करते रहेगा, ठीक है। और काफ़ी आपका जो है इंटरनेट हो गया, बैटरी हो गया, इसके साथ ही computer को काफ़ी स्लो कर देगा, ठीक है। तो आप जो है दोस्तों यहाँ पे पढ़ लीजिए कि जो भी बेकार है उनको आप जो है इस तरह बंद कर दीजिए, ठीक है। इसके बाद दूसरा तरीका यह है दोस्तों कि आपको यहीं पे क्लिक करना है ऐप्स एंड फ्यूचर्स में, ठीक है। यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपके computer में जितना भी सारा सॉफ्टवेयर रहेगा सारा यहाँ पे दिखा देगा। तो यहाँ पे आप देखिए कि कौन सा बेकार सॉफ्टवेयर मैंने इंस्टॉल कर दिया, ठीक है। उस पर आपको क्लिक करना है और उसको आपको अनइंस्टॉल कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से आप चेक कीजिए और देखिए कि कौन कौन सा बेकार है जिसे आप कभी यूज नहीं करते हैं, उसको आप यहाँ से अनइंस्टॉल कर दीजिए। बस क्लिक कीजिए और अनइंस्टॉल में क्लिक कर दीजिए तो ये अनइंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। तीसरा तरीका ये है दोस्तों कि आपको अपने कीबोर्ड से विंडोज प्लस आर की को प्रेस करना है। उसके बाद आपको टाइप करना है क्लीन एम जी आर, ये लिख के आपको इंटर कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको करना क्या है, सी ड्राइव को चूज कर लेना है। उसके बाद आपको ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपका सी ड्राइव आ जाएगा। तो यहाँ पे जितना भी बॉक्स है सारे बॉक्स में आपको एक एक करके चेक कर देना है, ठीक है। एक एक करके आपको चेक कर देना है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट ओके कर देना है। उसके बाद आपको डिलीट फाइल में क्लिक कर देना है। तो आपके सी ड्राइव में जितना भी फालतू का जो भी डेटा पड़ा हुआ होगा उसे यह क्लीन कर देगा, जिससे आपका computer काफ़ी फास्ट हो जाएगा। आपको पता है कि सी ड्राइव में ही सारा प्रोग्राम वाला फाइल रहता है, जिससे computer काफ़ी स्लो होने लगता है, ठीक है। तो इसको आप जो है क्लीन कर दीजिए। चौथा तरीका ये दोस्तों कि आपको अपने कीबोर्ड से फिर से विंडोज प्लस आर की को प्रेस करना है। इसके बाद आपको अब टाइप करना है प्री फेच, प्री फेच लिख के आपको इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे जितना भी फाइल दिखा रहा है सभी को कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ए प्रेस करेंगे तो ऑल सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे इसको डिलीट कर देंगे, चाहे राइट क्लिक करके डिलीट कीजिए, चाहे कीबोर्ड से डिलीट कर दीजिए, सारे फाइल को यहाँ से हटा दीजिए। ये जो है ये टेम्प्रोरी फाइल बन जाता है, जिससे हमारा computer जो है वो काफ़ी स्लो होने लगता है, ठीक है।
तो ये हो गया। उसके बाद नेक्स्ट तरीका फिर है, पांचवा तरीका ये कि आपको फिर से विंडोज प्लस आर की को एक साथ प्रेस करना है। उसके बाद आपको अबर टाइप करना है परसेंटेज टेम्प परसेंटेज, ये लिख के आपको एंटर कर देना है, ठीक है। उसके बाद जो भी यहाँ पे जितना भी फाइल दिखा है सभी को कंट्रोल ए से सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद राइट क्लिक करके डिलीट कर देंगे। ये सारा फाइल जो है बेकार का रहता है, जो हमारे computer में स्पेस खाते रहता है, जिसके बारे में हमें पता नहीं होता है, ना ही ये दिखता है, ठीक है। तो इसे कमांड के थ्रू से निकाला जाता है। उसके बाद आप इसको क्लीन जैसा ही कर देंगे तो आपका जो computer है वो काफ़ी तेज हो जाएगा, ठीक है। तो सारे फाइल को क्लीन कर दीजिए, जो बच रहा है फिर से डिलीट कीजिए तो सारा जो है वो क्लीन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्लीन हो गया है। उसके बाद नेक्स्ट तरीका यह है कि आपको फिर से विंडोज की प्लस आर की को एक साथ प्रेस करना है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे अगर आपको टाइप करना है टेम्प आपको लिख के टाइप करना है। उसके बाद आपको ओके कर देना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको कंट्रोल ए से सारे फाइल को सिलेक्ट कर लेना है और राइट क्लिक करके इन सभी फाइलों को आपको जो है डिलीट कर देना है, ठीक है। तो सारा फाइल आपके computer का जो भी कचरा है वो साफ हो जाएगा, जिससे आपका जो computer है दोस्तों वो काफ़ी fast हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट तरीका आपको ये करना है दोस्तों, विंडोज प्लस आर की को एक साथ प्रेस करना है और आपको टाइप करना है टी आर डबल ई, ये लिख के आपको एंटर कर देना है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, एक प्रोग्राम खुलेगा और ऑटोमेटिक उसको क्लीन कर देगा। तो जितने भी सारे कमांड होते हैं दोस्तों मैंने आपको बता दिए। एक चीज़ आपको और करना है, उसके लिए आपको स्टार्ट के बटन पे क्लिक करना है और सेटिंग्स में चले जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करना है अपडेट एंड सिक्योरिटी में, ठीक है। यहाँ पे आप जैसा ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके computer का जो भी अपडेट आया हुआ रहेगा वो यहाँ पे खुल जाएगा। तो यहाँ से आपको चेक करना है कि क्या आपके computer में कोई अपडेट आया है। यदि यहाँ पे ग्रीन टिक दिखा रहा है तो ठीक है, नहीं दिखा रहा है, यदि अपडेट आया हुआ रहेगा तो आपको जो है अपने computer को अपडेट कर लेना है। कई बार देखा गया है कि अपडेट आ जाता है और आप उसको अपडेट नहीं करते हैं तो इस कारण से भी computer काफ़ी स्लो हो जाता है। तो आपको अपने computer को अपडेट करते ही रहना है, ठीक है। तो मैंने जितना तरीका बताया दोस्तों, यदि आप इन तरीकों को समय समय पे करते रहेंगे, ऐसा नहीं है कि अभी आप किए उसके बाद जो है आपको दोबारा नहीं करना है। इन तरीकों को जो भी मैंने आपको कमांड बताया विंडोज प्लस आर की रन कमांड से जितना भी कमांड बताया, इन सारे कमांड को आपको 15 दिन में या 20 दिन में या 25 दिन में करते ही रहना है। तो आप देखेंगे आपका computer पहले से काफ़ी fast हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind Dosto.